So guys welcome back to our channel Dynamic Techno. Guys आप windows 7 को update करने के लिए जाते हैं, विंडो को update करने के लिए जाते हैं, तभी दोस्तों यहाँ पर एक update के सेक्शन में दोस्तों यहाँ पर एक एरर देखने के लिए मिलेगा, window could not search for any update. यहाँ पर कोई भी update आपको नहीं मिलता है, आप तभी यहाँ पे अपना windows 7 को update नहीं कर पाते हैं। तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करना है दोस्तों, कैसे आपको अपना विंडो को update करना है, आज की इस वीडियो पर मैं आपको पूरी डिटेल पर बताऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप सक्सेसफुली अपना windows 7 को update कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं स्क्रीन पर आ चुका हूँ गाइस। पहले आपको यहाँ पे स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है। स्टार्ट बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है विंडो update. चलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ विंडो update. विंडो update लिखने के बाद यहाँ पे ये आ जाएगा गाइज। इसमें मैं चलिए क्लिक कर लेता हूँ। इसमें क्लिक करने के बाद अपना विंडो update ओपन हो जाएगा। इसमें दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा check for update for your computer, ऐसा कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। तो मैं यहाँ पे चेक फॉर update लिख यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। उसमें क्लिक करने के बाद window update can not currently check for update because the service is not running, you may need to restart your computer लिखा हुआ आता है। और कई बार ऐसा कुछ एक एरर देखने के लिए मिलेगा, window could not search for any update, ऐसा कुछ आपको एरर भी मिल सकता है। तो वो करना क्या होगा दोस्तों, चलिए इसको मैं ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चेंज सेटिंग पर क्लिक करना है। साइट पर मिलेगा चेंज सेटिंग पर क्लिक करने के बाद then important update का सेक्शन पर दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल update ऑटोमेटिकली रिकमेंडेड, ये जो ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे आपको दोनों ऑप्शन मिलेगा, इसको चेक मार्क करके यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, दोनों को चेक मार्क करके यहाँ से नीचे ओके कर लेना है। ओके करने के बाद यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा चेक फॉर update. यहाँ पे फिर से यहाँ लोडिंग हो चुका है। लोडिंग होने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है, कुछ टाइम यहाँ पे ये लोडिंग लेता है। तो कुछ टाइम सर्चिंग होने के बाद यहाँ पे कुछ update मुझे मिला है दोस्तों। अभी मैं मेरा कंप्यूटर windows 7 को update कर सकता हूँ। तो यहाँ पे कई सारे लोगों का दोस्तों को एनेबल करने के बाद भी यहाँ पर update नहीं मिलता है, तो क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे ये मेरे केसेस में मिल चुका है, अगर आपको नहीं मिलता है तो क्या करना है चलिए आपको बताता हूँ मैं। जैसे कि यहाँ पे देखने के लिए मेरा स्टार्ट बटन पर क्लिक करके यहाँ पे लिखना है आपको सर्विस। चलिए यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं। सर्विस लिखने के बाद यहाँ पे आ जाएगा। इस आइकन पर क्लिक करने के बाद ये सर्विस को आपको ओपन करके चलिए मैक्सिमाइज करता हूँ। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है या फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चले आना है, विंडो update आपको फाइंड करना है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ विंडो update ये रहा, इसमें क्लिक करूँगा मैं। विंडो update पर डबल क्लिक कर लेना है। डबल क्लिक करने के बाद you can see service type पर दोस्तों आपको ऑटोमेटिक कर लेना है। Then आपको सर्विस स्टेटस पर देखना है ये क्या लिखा हुआ है। जैसे कि यहाँ पे स्टार्टेड लिखा हुआ है, ठीक है, अगर आपका भी स्टार्टेड लिखा हुआ है तो ठीक है। जैसे कि मैं स्टॉप करूँगा तो यहाँ पे ये स्टॉप लिखा होगा, जैसे कि यहाँ पे मैं स्टार्ट करूँगा फिर से तो यहाँ पे ये स्टार्ट लिखा होगा। तो आपको यहाँ पे देख लेना आपका भी स्टार्ट लिखा होना चाहिए। Then आपको अप्लाई करके यहाँ से आपको ओके कर लेना है। चलिए मैं ओके कर लेता हूँ। Then okay कर इसको क्लोज कर लेता हूँ मैं। तो क्लोज करने के बाद दोस्तों अपना विंडोज से आपको विंडो प्लस are का बटन को प्रेस करने के बाद एक रन डायलॉग बॉक्स आ जाएगा।
आने के बाद दोस्तों इसमें कमांड आपको देना है, इसमें आपको लिखना है एम एस कॉन्फिग। चलिए मैं लिख लेता हूँ M S config dot E X C. Screen पर आपको स्पेलिंग देखने के लिए मिलेगा। लिखने के बाद आपको ओके करना है। Then यहाँ से आपको सर्विस का टैब पर आपको चले आना है। Then यहाँ से देखने के लिए मिलेगा एनेबल आपको कर लेना है सारे एनेबल ऑल। जैसे कि यहाँ पे फिर से मैं अप्लाई, अप्लाई कर लूँगा। अप्लाई करने के बाद यहाँ से दिखा देता हूँ, सबसे नीचे चले आऊँगा दोस्तों। और यहाँ से विंडो update अगर आपका ये चेक मार्क नहीं है तो आपको चेक मार्क करके अप्लाई कर लेना है, ठीक है। अप्लाई करके यहाँ से मैं ओके कर लूँगा। ओके करने के बाद you can see यहाँ पर ये अब रिस्टार्ट करने के लिए बोलता है, तो आपका सिस्टम को आपको रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के लिए दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे मैं रिस्टार्ट नहीं करूँगा, अभी रिकॉर्डिंग हो रहा है तो मैं अभी नहीं करता हूँ, ठीक है। Then यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, फिर से भी मैं स्टार्ट बटन पर क्लिक करूँगा और यहाँ से लिखूँगा मैं विंडो update. जैसे कि आपका फिर से रिस्टार्ट हो जाएगा सिस्टम। Then यहाँ पे आपको लिखना है विंडो update और then यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा install update for your computer. आपको यहाँ पे ऐसा कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। चेकिंग करेगा पहले, चेकिंग करने के बाद ये update आपको मिल जाएगा। देखने के लिए मिलता है दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल update पर मैं चलिए अभी क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी क्लिक कर लेना होगा, ठीक है। अग-, अगर आपको मिला होगा तो अभी यहाँ पे एग्री पर क्लिक करके मैं फिनिश पर क्लिक करूँगा। You can see preparing to install का लिखा हुआ आ जाता है दोस्तों। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगने के बाद the update were successfully install लिखा हुआ आ जाता है, यानी कि जो आपका update वगैरह मिला होता है दोस्तों यहाँ पे सक्सेसफुली ये पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुका है। इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे कर सकते हैं अपना विंडो को update, windows 7 को update कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों ये सारे मेथड करने के बाद भी अगर आपका काम नहीं करता है, जैसे यहाँ पे यहाँ पर लिखा हुआ आता है कोई भी एरर आपको आता है, window could not search for any update, या फिर कोई भी update आपको नहीं मिलता है, तो करना क्या होगा उस टाइम पर, उस केसेस पर करना क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। ये मेथड पर दो नंबर मेथड पर आपको बताता हूँ। तो चलिए मैं क्रोम ब्राउजर ओपन कर लूँगा। क्रोम ब्राउजर आपको भी ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार पर टाइप करना है, इसमें आपको लिखना है windows 7 अपडेटर। चलिए यहाँ पे लिखता हूँ windows 7 updater 32 bit download, यानी कि आपका 32 बिट या फिर आपका 64 बिट कौन सा है आपको कैसे पता चलेगा। जैसे कि यहाँ पे मिनिमाइज कर लेता हूँ। चेक करने के लिए दोस्तों आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करके यहाँ से आपको कंट्रोल पैनल पर क्लिक करना है। चलिए मैं कंट्रोल पैनल पर क्लिक करूँगा। Then ऐसा, ऐसा कुछ आपको आइकन दिखाई नहीं देता है तो व्यू बाय पर क्लिक करके आपका ये कैटेगरी होगा, व्यू बाय पर क्लिक करके आपको लार्ज आइकन कर लेना है। Then यहाँ पे आपको सिस्टम पर क्लिक करना है। सिस्टम पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिस्टम टाइप पर कौन सा बीट है आपका दिखाई देगा। जैसे कि मेरा 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो यहाँ से देखने के लिए आपको मिल जाएगा। ऐसे आप बीट आप चेक कर सकते हैं अपना कंप्यूटर का। Then यहाँ पे क्रोम ब्राउजर पर आने के बाद यहाँ से मैं लिख लेता हूँ 64 बिट। चलिए इसको मैं बैक प्रेस करके 64 बिट, then यहाँ पे एंटर प्रेस करना है। Then ये पहले लिंक आपको मिल जाएगा दोस्तों, आपको या फिर कमेंट में मैं पिन कर दूंगा ये लिंक का, ये जो साइट का लिंक, तो इसमें क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे update for Windows 7 for 64 base system जो भी आपका यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, नीचे डाउनलोड का ऑप्शन, डाउनलोड पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको देखने के लिए मिलेगा ये डाउनलोड हो जाएगा, जो update होता है वो।
आपके जो पैच कह लो विंडो update पैच डाउनलोड हो जाएगा। होने के बाद यहाँ पे डाउनलोड का सेक्शन पर आ जाता हूँ मैं। इसमें क्लिक करने के बाद आपको देखने के लिए मिलेगा शो इन फोल्डर पर मैं क्लिक करूँगा। शो इन फोल्डर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके मैं कट कर लेता हूँ यहाँ से, देन मिनिमाइज करके फिर से मिनिमाइज करके यहाँ से मैं राइट क्लिक करके पेस्ट करता हूँ। ये जो पेज आ चुका है दोस्तों, इस पेज पर आपको डबल क्लिक करना है या फिर राइट क्लिक करके आपको ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद ये सर्चिंग होगा दोस्तों। यहाँ पे अगर आपका जो update होता है ये update आपका नहीं इंस्टॉल हुआ होगा तभी दोस्तों आपका सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे ये पहले से ही मैं update कर चुका हूँ, ये update का ये जो पैच update पूरी तरह से ऑलरेडी हो चुका है। इसमें लिखा हुआ है कि update फॉर विंडो, जो भी update का नेम है, और is already install on this computer. ये जो update यानी कि ये जो पैच update होता है वो यहाँ पे update हो चुका है, मेरा कंप्यूटर पर ऑलरेडी लिखा हुआ हो चुका है। अगर आपका नहीं होगा, कोई भी एरर होगा, जैसे कोई भी एरर आ जाता है आपका, तो ये जो पैच को जब यहाँ पे रनिंग करेंगे, ओपन करेंगे, तभी सक्सेसफुली दोस्तों आपका कंप्यूटर update हो जाएगा। ये आपको मैं गारंटी देता हूँ। और इसे इस तरीके से दोस्तों आप करेंगे, जो भी मैं मेथड बताया हूँ आपको, ऐसे करेंगे तभी आपका सक्सेसफुली windows 7 को आप update कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, अपन देख ले कैसे अपना windows 7 को update करना है, पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया। इस तरीके से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप करने के बाद आप भी सक्सेसफुली अपना विंडो को update कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा है और भी ऐसे ऑसम वीडियो देखने के लिए dynamic techno चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon. जय हिंद।